हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Tayari Karlo में। तो आज हम वीडियो लेकर आए हैं कवि जीवन परिचय के अंतर्गत सुनीता जैन का जीवन परिचय। तो दोस्तों, इससे पहले भी हमने बहुत सारे जीवन परिचय देखे थे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं, आपको वहां बहुत सारी वीडियोस देखने को मिल जाएगी। ugcnet की कंप्लीट क्लासेस, 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज़, ugc net JRF के लिए मॉक टेस्ट, 1000 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज़, 250 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज़ इत्यादि बहुत सारी वीडियोस वहां आपके लिए हैं। सुनीता जैन, सबसे पहले इनका जन्म 13 जुलाई 1941 में। जन्मभूमि कहाँ जन्म हुआ था इनका? अंबाला, पंजाब में। इनकी जो प्रमुख विधाएं थी, किस पर इन्होंने रचनाएं की हैं, तो उपन्यास, कहानी, कविता, बाल साहित्य, आत्मकथा, अनुवाद आदि विधाओं पर इन्होंने रचनाएं की हैं। इनकी जो भाषा थी वह हिंदी और अंग्रेजी थी। विद्यालय, इन्होंने शिक्षा जो प्राप्त की थी वह State University of New York, University of Nebraska, यहाँ से इन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी। इन्होंने क्या किया था? एमए किया था अंग्रेजी साहित्य पर और इन्होंने पीएचडी की हुई थी। इनकी प्रमुख रचनाएं, सबसे पहले उपन्यास देखते हैं कौन-कौन से हैं। बोजियू, सफर के साथी, बिंदु, मरणातीत, अनुगूंज, तितिक्षा जो कि 2000 में आई थी, पूर्व प्रकाशित पांचों उपन्यासों का संग्रह है ये, जो ऊपर पांच उपन्यास उनका संग्रह है तितिक्षा। फिर कहानी संग्रह, हम मोहरे दिन रात के, हम मोहरे दिन रात के इतने बरसों बाद, पालना जो कि 2000 में आई थी, पांच दिन 2003 में आई थी। फिर है कविता संग्रह, हो जाने दो मुक्त 1978 में प्रथम कौन सा आकाश इसका आया था। फिर एक और दिन, फिर रंगरती, कितना जल, सूत्रधार सोते हैं, सच कहती हूँ, कहाँ मिलोगी कविता, पौ फटे का पहला पक्षी, युग क्या होते और नहीं, सुनो मधु किश्वर, धूप हटीले मन की, इस अकेला तार, अकेले तार पर, मुकम करोति वाचालम, जाने लड़की पगली, सीधी कलम सधे ना जो करती है, लेकिन अब बोलो तुम ही, इतना भर समय, हथकड़ी में चांद, गंगा तट देखा, सुनो कहानी, माधवी खंड, इसके खंड आठ थे, तरु तरु की डाल पे, तीसरी चिट्ठी, जो मैं जानती, दूसरे दिन, चौखट पर वह उठा माधवी, प्रेम में स्त्री 2006 में आई, बारिश में दिल्ली, इस बार, खाली घर में, लाल रिबन का फुलवा, किस्सा तोता मैना, फैंटेसी 2007 में आई थी क्षमा, 2008 में गांधर्व पर्व, कुर्बक लुओं के बेहाल दिनों में, ओक भर जल, हेरवा रसोई की खिड़की में, सूरज छुपाने से पहले, सूरज छुपने से पहले, हुई सांझ की बेर, अगर कभी लौटी तो, राग और आग, टेंशन सारे। तो यह इनके कहानी संग्रह, कविता संग्रह थे। फिर है आत्मकथा, शब्द काया, और इनके सम्मान, प्रमुख सम्मान कौन-कौन से मिले इनको? व्यास सम्मान 2015 में क्षमा काव्य संग्रह के लिए इन्हें मिला। फिर निराला नामिती सम्मान, साहित्य भूषण सम्मान, साहित्यकार सम्मान, महादेवी वर्मा सम्मान, हरियाणा गौरव सम्मान, पद्म श्री सम्मान, विश्व हिंदी सम्मान, आठवें विश्व हिंदी सम्मेलन न्यूयॉर्क में इनको जो मिला था। इनके विशेष तथ्य, इन पर आधारित विशेष तथ्य कौन-कौन से हैं? सुनीता जैन आठवें विश्व हिंदी सम्मेलन न्यूयॉर्क 2007 में विश्व हिंदी सम्मेलन से सम्मानित हिंदी की पहली कवयित्री हैं। पहली कवयित्री हैं जो विश्व हिंदी सम्मान से सम्मानित हुई हैं। अमेरिका ने अपने अंग्रेजी उपन्यास व कहानियों के लिए कई पुरस्कारों से भी उन्हें पुरस्कृत किया जा चुका है। अमेरिका में प्रवासी हिंदी लेखक के रूप में भी इन्होंने कार्य किया था। तो दोस्तों यह था सुनीति जैन के जीवन परिचय के बारे में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो में कुछ नए तथ्य, कुछ नए प्रश्नों के साथ फिर से मिलते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।